नमस्ते दोस्तों, Astro Raghav चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बता रहे हैं महाशिवरात्रि पर्व। भगवान शंकर आशुतोष इन 20 चीज़ों से हो जाते हैं प्रसन्न और देते हैं शुभ वरदान। अगर आप कुछ ज़िंदगी में अपने नया जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम बता रहे हैं कि शिव जी कैसे प्रसन्न होंगे। 1 मार्च 2022 दिन मंगलवार के दिन मनाई जाएगी महाशिवरात्रि और इस दिन धनिष्ठा नक्षत्र का परिघ योग रहेगा। धनिष्ठा नक्षत्र के बाद में शतभिषा नक्षत्र लगेगा। परिघ के बाद में शिव योग रहेगा। बारहवें भाव में मकर राशि में पंचग्रही योग बन रहा है। पांच ग्रह एक ही राशि में आ रहे हैं। ऐसे में शिव जी को प्रसन्न करने के लिए आप जो है अर्पित कीजिए 20 चीज़ें। 20 चीज़ें हम आपको बता रहे हैं, उसको जान लीजिए, उससे शुभ वरदान आपको मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी। ये चीज़ कैसे हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या चीज़ चढ़ानी है आपको, ये सारी जानकारी आप हमारे Astro Raghav चैनल के माध्यम से जान लीजिए। धतूरा है, धतूरा अर्पित करने से सभी तरह के कष्टों का समाधान हो जाता है। अगर आपके ऊपर किसी प्रकार का कष्ट चल रहा है उसका समाधान हो जाएगा। और आंकड़ा, एक आंकड़े का फूल चढ़ाने सोने के दान के बराबर होता है। कनेर के फूल भी अर्पित कर सकते हैं, उससे जो है बहुत पुण्य आपको प्राप्त होगा। तीसरा है बेलपत्र। दो चीज़ हमने पहले बताई, धतूरा बताया, आंकड़ा बताया, बेलपत्र के बारे में बता रहे हैं। बेलपत्र अर्पित करने से 1 करोड़ कन्यादान का फल मिल जाता है। ये शिव जी को तीनों नेत्रों का प्रतीत होता है। तो ये जो है प्रतीक ऐसा है कि आप जो है इसे चढ़ाइए शिव जी के ऊपर और ओम नमः शिवाय लिख करके भी चढ़ा सकते हैं, एक केवल ओम भी लिख करके चढ़ा सकते हैं। आपका कल्याण होगा, आपकी मनोरथ पूर्ण होगी। देसी घी, शिवलिंग पर देसी घी अर्पित करने से व्यक्ति में शक्ति का संचार होता है। अगर आप डरे डरे रहते हैं या किसी प्रकार का आपका कष्ट हो रहा है तो वो कष्ट दूर हो जाएगा। और है भांग, भांग अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे शिवजी अपने भक्तों की हर तरह से रक्षा करते हैं। चीनी चढ़ाना चाहिए शिवलिंग पर। चीनी अर्पित करने से जीवन में कभी भी यश, वैभव, कीर्ति की कमी नहीं रहती है। भगवान शिव के जो है शिवलिंग पर किसी प्रकार का अगर आप रोग मुक्त होने के लिए अगर ऐसा कुछ आप जानना चाहते हैं तो दूध चढ़ाइए। दूध चढ़ाने के लिए जो है आपको मैं कहूँगा, दूध चढ़ाने से स्वस्थ रहने का बहुत ही लाभकारी उपाय होता है। आप इसे जरूर कीजिए। भगवान शिव को दही चढ़ाइए। जीवन में परिपक्वता और स्थिरता प्राप्त करने के लिए आप दही अर्पित जरूर कीजिए। भोलेनाथ को इत्र चढ़ाइए। इत्र चढ़ाने से तन, मन और जो है बुद्धि बहुत ही सात्विकी हो जाती है, साथ ही तामसी आदतों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। भगवान शिव को केसर चढ़ाइए। लाल केसर से शिव जी को तिलक करने से सौभाग्य प्राप्त होती है, मांगलिक दोष भी दूर हो जाता है। अगर आपकी कुंडली में मांगलिक दोष है तो वो भी दूर हो जाएगा। ग्यारहवीं चीज जो है चंदन। शिव जी को कुमकुम या हल्दी नहीं लगाते हैं, उन्हें खाली चंदन ही चढ़ाना चाहिए और चंदन की भस्म लगाइए, या जो है चंदन की लकड़ी आप उसको रगड़ करके चढ़ा सकते हैं, या पिसा हुआ चंदन बाजार से मिल जाता है उसको ला करके आप उसको चढ़ाइए, उसका सुगंध जो है शिव जी को आप दीजिए और ये जो आप देंगे तो आपका जो है सौम्यता बरकरार रहेगी। और भगवान शिव को काला तिल चढ़ाइए। शिव जी को काले तिल अर्पित किए जाते हैं। काले तिल चढ़ाने के बाद में शुद्ध, स्वच्छ और साबुत सफेद आंकड़े के पुष्प के साथ में एक बेलपत्र चढ़ाइए तो आपकी मनोरथ पूर्ण होगी। भस्म चढ़ाइए। शिव जी को भस्म अर्पित कीजिए क्योंकि उन्हें भस्म बहुत ही प्रिय होती है। भस्म से तीन आड़ी लकीरों जैसे तीन उंगलियों को लेकर के आपने त्रिपुंड देखा होगा, शिव शिवलिंग पर बना होता है, उसी प्रकार से लगाइए। भोलेनाथ जी को खीर चढ़ाइए। शिव जी को चंदन का तिलक लगा करके फिर खीर का भोग लगाइए। रात के समय में प्रसाद रूपी खीर का प्रसाद दूसरों को बांटिए। भगवान भोलेनाथ को भांग चढ़ाइए। वो कहते हैं कि शिव जी भांग का लेप भी लगाया जाता है क्योंकि इन्हें ठंडक मिलती है। मीठा पान शिव जी को चढ़ता है। शिव जी को बगैर सुपारी, चूना, लौंग का मीठा पान अर्पित कीजिए, आपका कल्याण होगा। भगवान शिव जी को जो है फल मिठाई चढ़ाइए। शिव जी को फल मिठाई भी अर्पित कीजिए, बहुत ही आपको खुशियां देंगे। रुद्राक्ष चढ़ाइए। शिव जी को रुद्राक्ष बहुत प्रिय होता है। रुद्राक्ष की माला अगर आप चढ़ा सकते हैं तो एक रुद्राक्ष की माला शिव जी को अर्पित कीजिए। शमी के पत्ते से महादेव बहुत ही प्रसन्न होते हैं। महादेव को शमी का पत्ता जो अर्पित करने से आप शनिदेव के प्रकोप से बच जाएंगे। कोई साढ़े साती चल रही, किसी प्रकार की आपकी कुंडली में दोष है, कष्ट है, वो दूर हो जाएगा। और पीपल का पत्ता शिव जी पर चढ़ा सकते हैं। शिव जी को पीपल का पत्ता बहुत प्रिय है। बेलपत्र किसी कारण से ना मिल पाए तो आप शिव जी को जो है पीपल का पत्ता अर्पित कीजिए। अब हम एक बार जो है सभी बीसों चीज़ों के नाम आपको बता देते हैं कि जो है क्या क्या चढ़ाना है। नंबर एक है धतूरा, दूसरा है आंकड़े का फूल, तीसरा है बेलपत्तर, चौथा देसी घी है और पांचवा भांग है और छठवां चीनी है, सातवां दूध है, आठवां दही है, नौवां इत्र है, दसवां केसर है, ग्यारहवां चंदन है, बारहवां काले तिल है, तेरहवां भस्म है, चौदहवां खीर है, पंद्रहवां भांग है और सोलहवां जो है मीठा पान है, सत्रहवां फल और मिठाई है, अठारहवां रुद्राक्ष है, उन्नीस है शमी के पत्ते और बीस जो है पीपल के पत्ते। ये बीस चीज़ें हमने आपको बताया है। आप इकट्ठे इसलिए बताया है कि आप लोग इसको अपने पास जो है नोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। लिख करके ये सामान ला करके शिवरात्रि में चढ़ाइए। हर हर महादेव बोलिए, ओम नमः शिवाय का जप कीजिए और जो है आप अपना कल्याण करिए, दूसरों का भी कल्याण कीजिए।
हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।